आज जेबरा की रानी एक बच्चे को जन्म देती है लेकिन वो अपने प्रजाती के जानवियों के जैसा नहीं दिख रहा था क्योंकि उसके आधे शरीर पर निशान होता है और आधे पर नहीं जब जुन के सभी जानवर उसे देख में आते हैं तो अपने सरदार से कहते हैं ये तो हम सभी के लिए पनौती है और इसकी वज़े से हमारे पीने का पानी खत्म हो जाएगा और हमें बाहर जाना पड़ेगा ये सुनते ही छोटा जेबरा रोने लगता है उसकी माँ उसे समझ जल्डी से पानी बैंने की भीक मांगते हैं ये देख सभी जेबरा खुमा पर बहुत गुस्सा होते हैं और बाहरी जानवरों को फॉरन वहां से निकालते है लेकिन तभी एक टाइगर उन जानवरों पर हमला कर देता है और इनके जुन की ओर बढ़ता है खुमा के पिता ज